हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो आप सब लोग? आई होप कि आप सब मस्त होंगे और घर पर ही स्वस्थ होंगे। तो जैसे कि आप लोग जान रहे हो, हम लोग चैप्टर नंबर टू पढ़ रहे हैं और उसमें हम काफी आगे बढ़ चुके हैं। <clears throat> आज हमें उसी में एक नया टॉपिक पढ़ना है। तो आज का हमारा टॉपिक है दैट इज क्वांटम नंबर्स। आज का जो हमारा टॉपिक है बच्चों, दैट इज क्वांटम नंबर्स, ये हमारा टॉपिक आज का है। जरा ध्यान दें, यस, यहां पर ध्यान दीजिएगा। तो हमारा आज का जो टॉपिक है वो है क्वांटम नंबर्स। वैसे ये टॉपिक बहुत ही इंटरेस्टिंग है और बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, क्योंकि इसके रिलेटेड क्वेश्चंस एग्जाम में भी पूछे जाते हैं, एज वेल एज हम लोग इससे जेईई नीट के भी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं बच्चों। तो आप सब इसमें ध्यान दीजिएगा। देखो, बेसिकली क्वांटम नंबर से हमें पता क्या चलता है और वो काम क्या आता है, तो वो location of electron, location of electron यानी कि इलेक्ट्रॉन एटम के अंदर कहां पर है वो ये बता, बताएगा। और वो क्या बता सकता है, दैट इज प्रोबेबिलिटी। जरा ध्यान से देखना, इलेक्ट्रॉन प्रोबेबिलिटी कहां पर हाईएस्ट है वही उसका, उसका लोकेट होगा इलेक्ट्रॉन, वहीं पर वो लोकेट होगा। ठीक है, अब जरा ध्यान देना बच्चों, क्वांटम नंबर्स जो रहते हैं वो टोटल चार रहते हैं। कितने रहते हैं? फोर नंबर्स, चार क्वांटम नंबर्स होते हैं। कौन से होते हैं? तो होता है एन, एल, एम, एस, ये चार क्वांटम नंबर्स होते हैं। अब देखो, एक चीज तो हमने एक्सेप्ट कर ली कि भाई इलेक्ट्रॉन जो रहता है वो वेव होता है। एक बात हमने डी ब्रोगलीस और हाइजेनबर्ग के थियरी से पढ़ लिया कि भाई इलेक्ट्रॉन खुद एक वेव है, यानी कि उसको हमने पार्टिकल नहीं बट वेव नेचर का गिन लिया है। जरा ध्यान से देखना यहां पर कि इलेक्ट्रॉन का वेव नेचर अगर है, इलेक्ट्रॉन को हमने वेव कंसीडर कर लिया, और ये जो इलेक्ट्रॉन होता है वो कहां रहता है, वो कोई स्पेसिफिक इलेक्ट्रॉन कहां लोकेट होंगे, तो वो स्पेसिफिक ऑर्बिटल्स के अंदर होते हैं। कहां पर होते हैं? स्पेसिफिक ऑर्बिटल्स के अंदर वो होते हैं। ठीक है, तो ये कहां पर होते हैं? स्पेसिफिक ऑर्बिटल्स के अंदर होते हैं। लेकिन आपको ये क्वेश्चन होगा कि भाई स्पेसिफिक ऑर्बिटल्स क्या होता है, तो जरा ध्यान से देखना, ऑर्बिटल्स होते क्या है। Three D space in which the probability of finding Electron is maximum. ऐसी स्पेस थ्री डी जहां पर इलेक्ट्रॉन को फाइंड करने की प्रोबेबिलिटी मैक्सिमम रहती है, उसी को हम लोग ऑर्बिटल बोलते हैं बच्चों। क्या बोलते हैं? उसी को हम लोग ऑर्बिटल्स बोलते हैं। ठीक है, अब जरा ध्यान देना बच्चों। अब ये जो हमने लिखे हैं चार क्वांटम नंबर्स, एन जिसको हम लोग small N, small L, small M and small S, जिससे हम उसको रिप्रेजेंट करते हैं। जरा ध्यान देना, गौर करना इस बात पे, क्या होता है, कैसे होता है, बी अटेंटिव here. तो ये जो क्वांटम नंबर्स हैं उनको हम उनके बारे में स्टडी करते हैं। तो जो हमारा पहला क्वांटम नंबर है that is principal quantum number. पहला क्वांटम नंबर क्या होगा? प्रिंसिपल क्वांटम नंबर, जिसको हम लोग रिप्रेजेंट करते हैं स्मॉल एन से। पहला क्वांटम नंबर क्या हुआ? प्रिंसिपल क्वांटम नंबर, जिसको हम लोग रिप्रेजेंट करते हैं एन से। और ये जो प्रिंसिपल क्वांटम नंबर है जिसको हम लोग स्मॉल एन से रिप्रेजेंट कर रहे हैं, उसकी वैल्यू हो सकती है n equal to one, n equal to two, n equal to three, n equal to four, dot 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 n equal to infinite तक ये पॉसिबिलिटी रहेगा। ठीक है, याद रखना बच्चों, हम लोग जैसे जैसे डाउनवर्ड जाते हैं एनर्जी क्या होगा? इंक्रीज होगा। हम लोग जैसे जैसे डाउनवर्ड जाते हैं एनर्जी जो है वो इंक्रीज होगा। ध्यान देना, इंटरेस्टिंग टॉपिक है। ठीक है, डाउनवर्ड जाने पर एनर्जी इंक्रीज होता है, जरा ध्यान देना। और साथ में साइज भी जो है वो बढ़ेगा, साइज भी क्या होगा? बढ़ेगा। अब यहां पर हम देखेंगे भाई शेल्स कौन से रहते हैं। तो अगर हम लोग बात करते हैं एन इक्वल टू वन के लिए तो उसको हम लोग के शेल बोलते हैं। एन इक्वल टू टू के लिए L shell, n equal to three के लिए M shell, n equal to four के लिए N shell and dot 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 so on. तो शेल्स ये रहते हैं। और बेसिकली हमें शेल से क्या पता चलता है? साइज ऑफ ऑर्बिटल। शेल से हमें क्या पता चलेगा? साइज ऑफ ऑर्बिटल पता चलेगा, साइज ऑफ ऑर्बिटल। बच्चों जरा ध्यान से देखना कि आप जैसे जैसे डाउनवर्ड जाओगे प्रिंसिपल क्वांटम नंबर की वैल्यू जितना ज्यादा होगा उस ऑर्बिटल का साइज भी उतना ज्यादा होगा। कैसे, वो मैं ड्रॉ करके दिखाऊंगा आपको यहां पर। ठीक है, और हमें क्या पता चलेगा? इसी से एनर्जी ऑफ ऑर्बिटल भी पता चलेगा, एनर्जी ऑफ ऑर्बिटल भी पता चलेगा। जरा ध्यान देना बच्चों कि हमें प्रिंसिपल क्वांटम नंबर के हेल्प से दो चीज, दो चीजें पता चलती है। पहला बात यह है कि भाई हमारे पास जो ऑर्बिटल है उसका साइज क्या ये पता चलेगा, एंड उसका एनर्जी क्या वो भी हमें पता चलेगा। बेसिकली अगर हमें एनर्जी फाइंड करना है, energy of the nth shell, कोई भी शेल ले लो, अगर ई वन हो या ई टू हो, यानी कि फर्स्ट शेल हो या सेकंड शेल हो या थर्ड शेल हो, तो आप ये वाली फॉर्मूला को अप्लाई करिए। E nth is equal to Minus thirteen point six into क्या आएगा, that is Z square upon N square E V. ये उसका फॉर्मूला होगा। ये है एनर्जी ऑफ उस ऑर्बिटल का, ठीक है, उस शेल का एनर्जी हमें पता चलेगा इससे। क्लियर है, हमें इससे एनर्जी मिलेगा। अब जरा ध्यान देना, Z यहां पर क्या होता है, Z होता है एटॉमिक नंबर, ठीक है, और n equal to आएगा शेल के, भाई कौन सा शेल है, वो फर्स्ट शेल है, सेकंड शेल है, थर्ड शेल है, तो शेल पता चलेगा। इलेक्ट्रॉन का शेल, किसका शेल, इलेक्ट्रॉन का, उस एटम के अंदर जो इलेक्ट्रॉन जहां पर मौजूद है वो शेल पता चलेगा हमें इससे, ठीक है, क्लियर है। ये तो देखो मैं आपको बताया, मैंने आपको कि मैं आपको ड्रॉ करके दिखाऊंगा कि जैसे जैसे आप लोग n equal to one से n equal to to की तरफ जाते हो, n equal to to से n equal to three की तरफ जाते हो, तो एटम का जो साइज है वो बढ़ेगा। देखो जरा ध्यान से कैसे, लाइक मान लो कि भाई ये मेरे पास न्यूक्लियस है, ठीक है, ये यहां पर पहला शेल है, ये दूसरा शेल है, ये तीसरा शेल है, ये चौथा शेल है। क्लियर है? जरा ध्यान से देखना, मैं एक एक शेल को रिप्रेजेंट करता हूं ताकि आपको क्लैरिटी आए। यहां पर ये n equal to one है जिसको बोलते हैं के शेल, ये n equal to to है जिसको बोलते हैं L shell, n equal to three है जिसको बोलते हैं M shell, n equal to four है जिसको बोलते हैं एन शेल। ये चार शेल्स हैं। क्या है ये? ये चार शेल्स हैं। अब देखो बच्चों, जैसे जैसे आप लोग कहां जा रहे हो, बाहर की तरफ जा रहे हो, ऑब्वियस बात है, हमने आगे भी पढ़ा था, एनर्जी बढ़ेगा, एनर्जी क्या होगा, इंक्रीज होगा। साथ में साथ में यहां पर क्या होता है कि भाई एटम की साइज धीरे धीरे उस शेल की साइज भी बढ़ रही है, यानी कि ऑर्बिटल की साइज भी क्या होगी, इंक्रीज होते जाएगी। ये बात एकदम ध्यान रखने वाली है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है बच्चों। यहां पर ये बात हमें बहुत ही ज्यादा ध्यान रखनी है कि भाई हम लोग डाउन बाहर की तरफ जाते हैं, इस तरफ जाते हैं, तो एनर्जी क्या होता है, एनर्जी जो है वो इंक्रीज होता है, पहली बात। दूसरी बात क्या होगा कि यहां पर शेल का जो साइज है, साइज ऑफ the orbital है, वो भी इंक्रीज हो रहा है। यहां पर ध्यान रखना बच्चों, ये इंक्रीज की निशानी है। यहां पर क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है, it is increasing. क्या हो रहा है इधर, it is increasing. तो ये बात को आप ध्यान रखना। तो ये जो चार क्वांटम नंबर्स है जो हमें उसको आज के लेक्चर में पढ़ना है, उसमें पहला Quantum नंबर जिसको बोलते हैं प्रिंसिपल Quantum नंबर। आपको एग्जाम में पूछ सकते हैं कि भाई what by the help of principal quantum number what can we know, then we can know the size of the orbital and we can know the energy of the orbital. If the electron is in the n shell, then the size of the orbital will be very, very large and the energy will be very high. And if the electron is in the K shell, then the size of the orbital will be small, smallest and the energy will be the least one. ये बात हमें इससे क्लैरिटी आती है। अब इसके बाद जो सेकंड Quantum नंबर है, जरा ध्यान से देखते रहना, हमारा ये Quantum नंबर खत्म हुआ। अब मैं इतने से पार्ट को रब करता जाऊंगा और हर एक Quantum नंबर को एक के बाद एक लिखूंगा।
इसके बाद का जो क्वांटम नंबर है जिसको हम एल से रिप्रेजेंट करते हैं उसके बारे में पढ़ते हैं, बट आप जल्दी जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लो बच्चों। Take the screenshot of this, इसका जल्दी जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लो। मैं आपको 10 सेकंड का टाइम दे रहा हूँ, फिर आप उसकी नोट्स बनाना और फिर हम आगे जाते हैं, है ना। देखो इंटरेस्टिंग टॉपिक है, काफ़ी मज़ा आएगा, यहाँ पर ध्यान देना। चलिए आगे जाते हैं, लेट्स मूव फॉरवर्ड नाउ। मैं रब कर रहा हूँ। अब हमारा सेकंड क्वांटम नंबर की तरफ हम, हम जाएँगे। पे अटेंशन here, हम लोग सेकंड क्वांटम नंबर की तरफ जाएँगे। बी अटेंटिव here बच्चों, ठीक है। That is number 2, azimuthal quantum number, या फिर इसको बोलते हैं that is angular momentum quantum number. Angular momentum quantum number, जिसको हम लोग स्मॉल एल से रिप्रेजेंट करते हैं। किससे करते हैं? स्मॉल एल से रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। अब देखो इससे हमें क्या पता चलेगा। अब आगे हमने जो प्रिंसिपल क्वांटम नंबर पढ़ा था उससे हमें ऑर्बिटल का साइज पता चलेगा और उससे हमें पता चलेगा उसकी एनर्जी। अब यहाँ पर हमारे पास जो एजीमुथल क्वांटम नंबर है उससे हमें क्या पता चलेगा, तो शेप ऑफ ऑर्बिटल, कि भाई उसका शेप क्या है, शेप ऑफ ऑर्बिटल। पहली बात तो हमें ये पता चलेगी कि भाई ऑर्बिटल का शेप क्या है वो पता चलेगा। फिर हमें क्या पता चलेगा, ठीक है, ये मेन चीज़ है जो हमें पता चलेगा। अब देखो ज़रा ध्यान से कि भाई अगर वो एल हुआ तो उसकी वैल्यू यहाँ पर ज़ीरो आएगी। अब एक चीज़ मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ, ज़रा ध्यान से देखना कि भाई एल यानी कि एंगुलर क्वांटम नंबर, उसकी फॉर्मूला बनती है एन माइनस वन। क्या होगा, एन माइनस वन। जैसे ये एल इक्वल टू ज़ीरो है, उसके लिए यहाँ पर ऑर्बिटल कौन सा आएगा, एस ऑर्बिटल आएगा, ठीक है, जिसका शेप होता है स्पेरिकल। मैं यहाँ पर लिखूँगा, ज़रा ध्यान देना, स्पेरिकल शेप। फिर एल इक्वल टू वन आएगा तो पी ऑर्बिटल आएगा, जिसका शेप होता है डम्बल, ठीक है, डम्बल होता है इसको एक्चुअल में, ठीक है, इसका शेप आ जाएगा एक्चुअली बेसिकली इसको लिखते हैं इस तरह से डम्बल शेप, और ये इस तरह से रहता है यूँ, ये यूँ, ठीक है, ये डम्बल शेप हुआ। अब यहाँ पर गौर करने वाली बात यह है कि ये, ये जो इतना सा पार्ट है ना, उसको हम लोग लोब बोलते हैं, L O B E lobe. तो एक डम्बल शेप वाले पी ऑर्बिटल में दो लोब रहते हैं, एक लोब ये और एक लोब वो, ठीक है। स्मॉल में लिखते हैं, स्मॉल पी ऑर्बिटल, है ना। फिर टू यानी कि इस डी ऑर्बिटल आएगा, डी ऑर्बिटल का शेप होता है डबल डम्बेल, ठीक है। इसका शेप मैं बनाता हूं, जरा ध्यान से देखना, यूं रहेगा इसका शेप, ठीक है। इसके बाद अगर एल की वैल्यू थ्री आई, यानी कि आएगा एफ ऑर्बिटल, और इसका शेप कॉम्प्लेक्स रहता है। इसका शेप क्या रहेगा? कॉम्प्लेक्स होता है, ठीक है। और इसमें एट फोल्ड स्ट्रक्चर बोलते हैं इसको, हालांकि टेक्स्ट बुक में नहीं दिया पर मैं लिख देता हूँ, एट फोल्ड स्ट्रक्चर होता है इसका, एट फोल्ड स्ट्रक्चर होता है। ये जैसे चार दिख रहा है ना, वैसे आपको आठ दिखेगा, उसको एट फोल्ड स्ट्रक्चर बोलते हैं, ठीक है। It's a eight fold structure. Clear हुआ आपको? यानी कि यहां पर हमें क्या पता चलेगा, एंगुलर मोमेंटम क्वांटम नंबर, या फिर जिसका दूसरा नाम है एजीमुथल क्वांटम नंबर, उससे हमें पता चलता है कि भाई ऑर्बिटल का शेप क्या है। पहली बात तो कि भाई कौन सा ऑर्बिटल है, और फिर आपको पता चलेगा कि भाई उसका शेप क्या है, what is the shape of it. ये चीज़ें हमें एजीमुथल यानी कि एंगुलर मोमेंटम क्वांटम नंबर से पता चलेगा। नेक्स्ट लेते हैं, ठीक है, इसी में कुछ क्वेश्चंस लेंगे, इधर तक सबको क्लियर हुआ होगा, इसका स्क्रीनशॉट ले लो। आगे जाते हैं, ध्यान से देखना कि कभी-कभार क्वेश्चंस जो आते हैं एग्जाम में, कैसे क्वेश्चंस आते हैं जरा ध्यान देना कि आपको बोला होगा कि भाई एन इक्वल टू अगर मान लो कि भाई फोर है, उसके लिए सेट ऑफ मतलब कि आपको फाइंड करना है कि भाई इसके कौन से ऑर्बिटल्स होंगे और which are the orbitals, which are orbitals and how many are they for n equal to four, ठीक है। ये क्वेश्चन पूछते हैं, इस प्रकार के क्वेश्चन। अब आपको वैल्यू दिया है n equal to four, ठीक है, तो एल की वैल्यू क्या हो सकती है, अब जरा ध्यान से देखना। तो एल का फॉर्मूला होता है एन माइनस वन यानी कि फोर माइनस वन यानी कि थ्री हो जाएगा, पर बेसिकली इसकी value zero one two and three आएगा, zero one two and three आएगा। क्लियर हुआ? अब आपको अलग-अलग ऑर्बिटल का कॉम्बिनेशंस बनाना है। अब आप खुद से याद करिए कि अगर एल इक्वल टू जीरो आया तो एस ऑर्बिटल होता है, अभी आगे ही मैंने लिखा था। वन आया तो पी आएगा, टू है तो डी आएगा, एंड थ्री है तो एफ आएगा। अब आप कॉम्बिनेशन करिए, आपको बताना है कि भाई कितने ऑर्बिटल्स हैं, आपको बताना है कि भाई कितने ऑर्बिटल्स हैं, कौन से कौन से हैं। तो आपको क्या करने का, एन एल ऑर्बिटल जो होता है उसको एन एल, एन एल से ही रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। तो एन की वैल्यू क्या है यहां पर, तो फोर, फिर एल की वैल्यू क्या है इधर, तो जीरो यानी कि एस आएगा, पता चला। फिर फोर वन, फोर वन के लिए फोर पी आएगा, फिर फोर टू उसके लिए फोर डी आएगा, फोर थ्री फोर एफ आएगा, आया समझ में? इस तरह से रहता है। ओके, इस तरह से इनके अंदर ऑर्बिटल्स रहते हैं। ओके, अब यहां पर ध्यान देना कि भाई number of subshell in a shell is equal to number of shell equal to number of orbital. वो सब हम धीरे धीरे आगे देखेंगे, आपको क्लैरिटी होगी। देखो अब एक बात मैं आपको और भी चीजें कुछ पढ़ाऊंगा यहाँ पर, जरा ध्यान देना कि बेसिकली, यस, बेसिकली होता यह है कि नंबर ऑफ ऑर्बिटल्स अगर अगर आपको फाइंड करना है, नंबर ऑफ ऑर्बिटल्स, तो उसका फॉर्मूला है एन स्क्वायर। तो आप जरा ध्यान से देखो, यहां पर एन की वैल्यू कितनी है, फोर है। अब एन स्क्वायर करोगे इसका तो टोटल आएगी सोलह ऑर्बिटल्स। कितने आएंगे? सोलह ऑर्बिटल। अब ये सोलह ऑर्बिटल कैसे हुए मैं गिनाता हूं। एस ऑर्बिटल का एक ही ऑर्बिटल रहता है यू, बराबर है। पी के तीन सब ऑर्बिटल्स रहते हैं, एक दो तीन। एक होता है फोर पी एक्स, दूसरा फोर पी वाई एंड तीसरा फोर पी जेड। डी के पांच रहते हैं, एक दो तीन चार पांच, और एफ के रहते हैं सात, एक दो तीन चार पांच छह और सात। एफ के कितने रहते हैं? सात रहते हैं। अब आप खुद से गिनिए कि भाई इसके लिए कितना आया, वन, इसके लिए तीन, उसके लिए पांच और इसके लिए सात। तो इसका टोटल करिए। मैंने बताया ना कि भाई इसके टोटल ऑर्बिटल कितने बनेंगे, तो एन स्क्वायर किया, सोलह आया। अब ये सोलह कैसे आया मैं यहां से भी गिन के दिखाता हूं। फोर एस का एक plus three five ten and ये यहाँ पर ओके एट प्लस ये four plus five nine, nine plus कितना होगा, nine plus seven that is sixteen orbitals. कितना है? सिक्सटीन। तो देखो यहां पर गिनने से सिक्सटीन हो गया और वो फॉर्मूला से भी सिक्सटीन हो गया। क्लियर हुआ आपको? तो इस तरह से करते हैं, ठीक है। तो ये दो क्वांटम नंबर्स हमारे खत्म हुए हैं। मैं एक और क्वेश्चन करके दिखाता हूं ताकि आपको समझ में आए और मजा भी आए, ठीक है, थोड़ी सी आपको क्लैरिटी आए। लाइक हमें बोला है क्वेश्चन में, देखो आगे का स्क्रीनशॉट ले लिया ना आपने, स्क्रीनशॉट ले लेना, अगर बाकी है तो रिवाइंड कीजिए बीस सेकंड, स्क्रीनशॉट लीजिए, ठीक है। चलो एक और क्वेश्चन लेते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टू के find number of orbitals and which are they for n equal to three. जरा ध्यान से देखना, बहुत ही इजी है ये, पे अटेंशन here. आगे हमने किया, पहले एक आप काम करिए, मैं आपको वन मिनट का टाइम दे रहा हूं, आप खुद से सॉल्व करिए। अभी आप चेक कीजिए कि आपको आगे वाले जो मैंने सिखाया उसमें कितना समझ में आया, खुद से सॉल्व करिए, लिस्ट बनाइए कौन से कौन से ऑर्बिटल्स है, फॉर्मूला भी लगाइए आप, और फिर नोट डाउन कीजिए अपने पेन एंड नोटबुक से, ठीक है। मैं आपको एक मिनट का टाइम दे रहा हूं, फिर मैं सॉल्व करवाऊंगा। चलो ओके, तो आपने ट्राई किया होगा और आपका कुछ ना कुछ आंसर भी आया होगा। अब मैं सॉल्व करता हूं, आप चेक करिए कि आपका सही हुआ या नहीं। चलो देखो, यहां पर n equal to three दिया है तो L क्या आएगा, L equal to n minus one, यानी कि थ्री माइनस वन यानी कि टू, मतलब क्या होगा zero comma one comma two. ये L की प्रोबेबल वैल्यूज है। अब देखो हम लोग को ऑर्बिटल्स बनाने हैं N L N N L combination. Formula क्या होता है ऑर्बिटल के लिए, नंबर ऑफ ऑर्बिटल के लिए एन, एन स्क्वायर रहता है। नंबर ऑफ ऑर्बिटल्स के लिए एन स्क्वायर फॉर्मूला होता है। एन स्क्वायर, एन की वैल्यू क्या है तो वो थ्री है, तो थ्री स्क्वायर कर दो तो कितना आएगा, नाइन आएगा। तो नाइन ऑर्बिटल्स होने चाहिए यहाँ पर। इनके ट्राई करते हैं। एन की वैल्यू थ्री है, कौन सी कौन सी एल की वैल्यू है, one two and zero one two. अब वन, अब जरा ध्यान से आप सोचिए कि एल की वैल्यू जीरो कब होती है, एल की वैल्यू जीरो कब होती है, जब एस ऑर्बिटल होगा। वन कब होगा, जब पी ऑर्बिटल है। टू कब होगा, जब डी ऑर्बिटल है। तो थ्री जीरो का कॉम्बिनेशन यानी कि three S orbital, three one का three P orbital, three two का थ्री डी ऑर्बिटल। क्लियर है? ये ऑर्बिटल्स मिल गए हमें। अब आप खुद से सोचिए बच्चों कि यहां पर ये थ्री एस ऑर्बिटल है, ठीक है, तो इसका एक ही ऑर्बिटल हुआ, इसके थ्री पी के तीन हो गए हैं, थ्री डी के एक दो तीन चार पाँच, पाँच हो गए हैं, तो टोटल कितने हैं, वन प्लस थ्री फोर और ये नाइन ऑर्बिटल्स, और हमारा आंसर भी नाइन आ रहा है। तो इसी तरह के क्वेश्चंस आते हैं एग्जाम में। आप एक और क्वेश्चन लीजिए, आप n इक्वल टू टू के लिए करिए। चलो n इक्वल टू टू के लिए जल्दी जल्दी सॉल्व कीजिए अपनी नोटबुक में। कितने ऑर्बिटल होंगे पहली बात, तो एन स्क्वायर करोगे यानी कि टू स्क्वायर यानी कि फोर ऑर्बिटल्स होंगे। कैसे होगा, हम लोग करते हैं एन एल एन एल, ठीक है कि नहीं। एन की वैल्यू क्या है, तो वो तो टू है, जीरो वन आएगा, एस या पी आएगा, टू जीरो का कॉम्बिनेशन यानी कि two S orbital, two P का कॉम्बिनेशन यानी कि यहां पर यह आएगा। अब एस के कितने ऑर्बिटल होते हैं, वन होते हैं, पी के तो तीन होते हैं, कुल मिलाकर चार हो गया, आंसर भी चार आ रहा है, समझे कि नहीं, आंसर भी यहां पर चार आ रहा है। अब एक बात याद रखना कि एक ऑर्बिटल, ये जो सब ऑर्बिटल दिख रहा है उसमें दो इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं मैक्सिमम। तो आपको ये भी पूछ सकते हैं कि भाई नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कितने हुए, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कितने हुए, आपको ये भी पूछ सकते हैं।
कोई बात नहीं। तो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स के लिए, सॉरी, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स के लिए आएगा number of electrons is equal to आएगा टू एन स्क्वायर। अगर आपको बोला है कि भाई four N equal to value है फोर, तो उसके इलेक्ट्रॉन्स कितने होंगे, टू एन स्क्वायर करना पड़ेगा, तो टू इंटू फोर का स्क्वायर यानी कि थर्टी टू इलेक्ट्रॉन्स आएगा। अगर एन इक्वल टू थ्री दिया है तो टू एन स्क्वायर यानी कि टू इंटू थ्री का स्क्वायर यानी कि एटीन इलेक्ट्रॉन्स आएगा। क्लियर है? फिर ये एन टू एन स्क्वायर किसके लिए, अब उसी तरह से एन इक्वल टू टू के लिए, उसी तरह से एन इक्वल टू वन के लिए। समझे कि नहीं आप लोग? क्लियर हुआ आप लोग को? हाँ, इसी टाइप के क्वेश्चंस आते हैं। Such type of questions are being asked. Okay, clear है इतना सबको? तो ये दो क्वांटम नंबर्स हमारे यहां पर खत्म हुए हैं। We have completed two quantum numbers. पहला जो हमारा क्वांटम नंबर था, देखो पहली बात तो ये समझना कि भाई क्वांटम नंबर्स चार होते हैं। क्वांटम नंबर्स क्या बताते हैं? तो क्वांटम नंबर्स पूरे इलेक्ट्रॉन का बोल सकते हो उसकी जन्म कुंडली। इलेक्ट्रॉन्स के बारे में एक एक डिटेल आपको क्वांटम नंबर से पता चलेगा। तो क्वांटम नंबर्स क्या है? वो इलेक्ट्रॉन की जन्म कुंडली है बच्चों। क्या है वो? उसकी इलेक्ट्रॉन की जन्म कुंडली है, यानी कि उससे आपको इलेक्ट्रॉन का लोकेशन, कितने वो कहां पर होगा, ऑर्बिटल कौन से होंगे, कितने ऑर्बिटल होंगे, ये सारी चीजें आपको क्वांटम नंबर से पता चलेगा। आप समझ सकते हो कि भाई इलेक्ट्रॉन का एड्रेस, ये सारी चीजें आपको इलेक्ट्रॉन की क्वांटम नंबर से पता चलती है। यहां पर हमारे दो क्वांटम नंबर खत्म हुए हैं। अब आगे आने वाले लेक्चर में मैं बाकी के दो क्वांटम नंबर जो है वो खत्म करवाऊंगा। एक बार इसको शांति से समझना लेक्चर को, ठीक है, और होमवर्क में ये सारी नोट्स बनाना। हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में बाकी के दोनों क्वांटम नंबर्स पढ़ेंगे बच्चों। Will study the remaining two quantum numbers. तो मन लगा के, जी जान लगा के मेहनत करो बच्चों। अगर आपको कोई भी क्वेरी है तो सुनील सर के पास से आप मेरा कॉन्टैक्ट नंबर लेकर मुझसे फ़ोन करके क्वेरी पूछ सकते हो। Don't take tension in it. मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में बच्चों। Till then good bye and take care.